नमस्कार, मेरा नाम है Dr Vineet Govinda Gupta और मैं दिल्ली और गुड़गांव में स्थित एक मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट यानी कैंसर स्पेशलिस्ट हूँ। तो आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है स्टेज 4 यानी चौथे स्टेज के Lung कैंसर के नए उपचार। तो इस वीडियो का इम्पोर्टेंस कुछ स्पेशल इसलिए है क्योंकि खासकर मेल्स में Lung कैंसर हमारे कंट्री का सबसे कॉमन कैंसर है और इस कैंसर की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम यह है कि अर्ली स्टेज पे कॉमनली ये कैंसर पकड़ा नहीं जाता है। कहते हैं कि 70 टू 80 परसेंट पेशेंट्स में ये कैंसर एडवांस यानी फैले हुए स्टेज पे ही पकड़ा जाता है और ट्रेडिशनली इन पेशेंट्स का आउटकम यानी सर्वाइवल बहुत अच्छा नहीं होता था। तो यदि हम क्लासिकली बात करें कि स्टेज 4 Lung कैंसर का इलाज पुराने कुछ समय पहले कैसे होता था, तो जनरली इसका इलाज कीमोथेरेपी से होता था। तो कीमोथेरेपी कुछ दवाइयाँ होती है जो बॉडी में जाके कैंसर को मारने में हेल्प करती है, परंतु कीमोथेरेपी की अपनी कई प्रॉब्लम्स है। नंबर वन प्रॉब्लम ये है कि कीमोथेरेपी का असर यूजुअली शॉर्ट रहता है, यानी कुछ समय पेशेंट को फ़ायदा हो सकता है, बट लॉन्ग टर्म में फ़ायदा मेंटेन रिलेटिवली कम पेशेंट्स में ही हो पाता है। नंबर टू, कीमोथेरेपी के कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं जो जनरली पेशेंट्स अवॉइड करना पसंद करते हैं and it is not to their preference, ठीक है। तो इन प्रॉब्लम्स को डील करने के लिए काफ़ी इंटरनेशनल लेवल पे साइंटिफिक रिसर्च और एफर्ट्स डायरेक्ट किए गए हैं कि कीमोथेरेपी से बेटर दवाइयाँ ईजाद की जाए और पेशेंट्स में यूज़ की जाए, और इसका रिजल्ट है ये नए इलाज, इनके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट treatment की हम बात करेंगे उसे बोलते हैं Lung कैंसर टार्गेटेड थेरेपी। तो टार्गेटेड थेरेपी से हमारा क्या मतलब है? जो भी कैंसर का सेल बॉडी में होता है वो बॉडी के नॉर्मल सेल से डिफरेंट होता है। उसमें कुछ सेल की जो मशीनरी है उसमें कुछ एबनॉर्मेलिटी होती है जो उसको एक नॉर्मल सेल से अलग बनाता है। तो यदि हमारे पास कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं जो सिर्फ उन गड़बड़ मशीनरी पे काम करे तो हम आ, बहुत ही अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं, क्योंकि नॉर्मल सेल में जिसमें ये गड़बड़ मशीनरी नहीं है उस पर इन दवाइयों का कोई असर नहीं रहेगा, जबकि कैंसर सेल जिसमें वही गड़बड़ी है उस पर इन दवाइयों का बहुत ही स्ट्रॉन्ग असर रहेगा। तो यही टार्गेटेड थेरेपी के फ़ायदे होते हैं। तो नंबर वन ये है कि इसका ट्यूमर पर रिस्पॉन्स बहुत अच्छा होता है, जनरली कीमोथेरेपी से कहीं अच्छा। नंबर दो, इसके साइड इफेक्ट बहुत कम होते हैं क्योंकि नॉर्मल सेल पे इसका असर काफ़ी कम होता है। नंबर थ्री, ये treatment कॉमनली टैबलेट फॉर्म में अवेलेबल होती है जो कि पेशेंट के लिए यूज़ करना काफ़ी कन्वीनियंट और आसान होता है एंड पेशेंट कंप्लायंस इससे काफ़ी अच्छा रहता है। इन जनरल जो पेशेंट टार्गेटेड थेरेपी रहते हैं उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ और सर्वाइवल जो पेशेंट कीमोथेरेपी में रहते हैं उनसे कहीं बेटर होती है। तो ये मेजर एडवांटेजेस है टार्गेटेड थेरेपी के। अलग अलग कैंसर में अलग अलग तरह के टारगेट्स अवेलेबल है, तो इन चीज़ों की हम टेस्टिंग करके पता करते हैं कि किस कैंसर में कौन सा टारगेट है। यदि उस टारगेट की दवाई इस्तेमाल की जाए तो कैंसर में काफ़ी अच्छा आउटकम हमें मिलता है। इस दवाई का एक मेजर डिसएडवांटेज ये है कि हर कैंसर में टारगेट नहीं होता। यदि हम Lung कैंसर की बात करें और करंटली जो दवाइयाँ अवेलेबल है करीब 30 से 40 परसेंट Lung कैंसर पेशेंट्स पर टारगेट होगा, पर बाकी पेशेंट्स पर टारगेट अवेलेबल यूजुअली नहीं होता और इनके लिए हमें कोई और अप्रोच इस्तेमाल करनी पड़ती है।
नंबर दो treatment जिसकी हम बात करेंगे उसको बोलते हैं कैंसर immunotherapy। तो immunotherapy कैंसर के इलाज का एक नया तरीका है, एक नया नज़रिया है। इसमें हम समझते हैं कि बॉडी का इम्यून सिस्टम कैंसर को मारने की ताकत रखता है और नॉर्मली बॉडी में कोई भी कैंसर का सेल अगर पनपना शुरू करता है तो हमारा इम्यून सिस्टम उसको पकड़ के ख़त्म कर देता है। तो जिन मरीजों को Lung cancer हो जाता है उनमें इम्यून सिस्टम बॉडी के कैंसर सेल से ठीक से इंटरेक्ट नहीं कर पाता। नेट रिजल्ट ये होता है कि इम्यून सिस्टम नॉर्मल होने के बावजूद कैंसर सेल ग्रो और स्प्रेड कर पाता है। तो immunotherapy कुछ टेक्नोलॉजीज और कुछ treatments है जो बॉडी के इम्यून सिस्टम और बॉडी के कैंसर सेल का इंटरेक्शन फिक्स या करेक्ट करती है, ताकि जो इम्यून सिस्टम पहले कैंसर सेल को नहीं मार पा रहा वो कैंसर सेल को मारने के काबिल हो जाता है। कई अलग अलग तरह की इम्यूनोथेरेपीज और डिफरेंट कैंसर्स में यूज़ की जाती है। अगेन immunotherapy टेक्निक के भी कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस है। नंबर वन एडवांटेज है, एक बहुत ही नेचुरल वे है कैंसर का किल करने का, बॉडी का अपना इम्यून सिस्टम आप इस्तेमाल कर रहे हैं कैंसर की डेथ कॉज करने के लिए। नंबर टू, इसमें जनरली साइड इफेक्ट्स कीमोथेरेपी से कम होते हैं और quality of life again patient की काफ़ी अच्छी होती है। नंबर थ्री, यूजुअली जिन पेशेंट्स का immunotherapy से फ़ायदा होता है उन्हें फ़ायदा लंबा मिलता है, अनलाइक कीमोथेरेपी जिसमें यूजुअली ड्यूरेशन ऑफ बेनिफिट कम रहता है। इस treatment के कुछ डिसएडवांटेजेस हैं। नंबर वन डिसएडवांटेज ये है कि हर पेशेंट में immunotherapy काम नहीं करती। इसके लिए हम कुछ टेस्ट करते हैं जो पता करते हैं कि किस पेशेंट में काम करेगी, किस पेशेंट में नहीं काम करेगी, और उसके बा-, उन टेस्ट के बावजूद भी कुछ पेशेंट ऐसे हो गए जिनमें दवाई का फ़ायदा नहीं होगा। तो रिसर्च अभी भी चल रही है ताकि उन पेशेंट्स को हम पता कर सकें जिनमें immunotherapy का मैक्सिमम बेनिफिट है और मिनिमम साइड इफेक्ट है। नंबर टू, ये थेरेपी साइड इफेक्ट फ्री नहीं होती, इसके भी कुछ साइड इफेक्ट होते हैं, हालांकि वो जनरली कीमोथेरेपी से कम होते हैं और ईजिली मैनेजेबल होते हैं। नंबर थ्री, ये कुछ ये नई treatments और नई टेक्नोलॉजीज है, इसलिए करंटली इनका कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा है, परंतु, अ, तरीके हैं जिनसे कि इन्हीं treatments को लो कॉस्ट पे भी पेशेंट्स को दिया जा सके और उनकी हेल्प की जा सके। ठीक है। तो लास्ट में हम बात करते हैं कि जब हम हमारे पास ये नई treatments अवेलेबल है तो कैसे डिसाइड किया जाए कि किसको क्या treatment दी जाए। तो बेसिकली हम ये अंडरस्टैंड करते हैं कि Lung cancer एक बीमारी नहीं होती। Lung cancer एक बास्केट है जिसमें 10 या 15 अलग अलग तरह की बीमारी है, सबके अपने अपने एबनॉर्मेलिटीज है, डीएनए चेंजेस है, अपनी अपनी तरह की मशीनरी की खराबियाँ है, और इसके लिए हम टेस्टिंग करके पता करते हैं कि किस पेशेंट में टार्गेटेड थेरेपी ए काम करेगी, किसमें बी, किसमें सी, किसमें immunotherapy ए, किसमें बी एंड सो ऑन। तो टू कंक्लूड, इस खतरनाक बीमारी से जो हमारे पेशेंट सफ़र करते हैं उनको मैं यही मैसेज प्रोवाइड करना चाहता हूँ कि ये एक बीमारी है जो आज के ज़माने में एमिनेंटली कंट्रोलेबल है और पेशेंट्स एक बहुत ही लॉन्ग, नॉर्मल और गुड क्वालिटी लाइफ अपना स्पेंड कर सकते हैं with minimum side effects and very good control of disease. Thank you.